तो चले हैं आपको एक लेटेस अपडेट देनी है जो कि आपके री टोटलिंग और आपके जो आंसर स्क्रिप्ट से हुए थे जुलाई वालोग के लिए आपने जुलाई में पेपर दिया हो था और उसकी जो रिजल्ट आपके नॉमबर 10-11 को आपके डिकलियर हुए थे ठी है तो उसके रिजल्ट के लिए जो है काफी जारी कोईरी आ रही है तो मैं बता देता हूं कब आपके इसके रिजल्ट डिकलियर होंगे तो यहां पर जो है इसके रिजल्ट डिकलियर किया जाते हैं इस्ट्वेंट जून में जाके कोर्स में नन फॉर्मल कोर्स में क्लिक कर गया तो इसको आने में कितना time लगता है तो इसको आने में आपका within four to five month आप मानके चले लगी जाता है ठीक है तो क्योंकि अप्रोसेस apply करने के लिए आपको करेबन 45 days का समय दिया जाता है ठीक है उसके अंदर तो apply करना होता है उसके बाद आपका ये result आपका डिक्लियर होता है तो यह जो रिजून तक यह जो है आपका रिजल्ट या जुलाई तक भी जा सकता है ठीक है विसकली मैं और जून तक आपका आज आना चाहिए यहां पर टूटलिंग वाज़िट और अभी जो यह आया था इसमें आप देख सकते हैं कितने बच्चे जो यह हमारे पास 260 सिगने कि 246 बच्चों ने अप्लाई किया था और इस पकार थे यह आपकी जो है लिस्ट आती है और यहां पर आपका जो बिफोर रिटॉटलिंग जो आपको गरिड़े से बहुत से बच्चे एफ वाले होते हैं उनको लगता है कि हमारे प्रसेंटर में इनको चले और जून होगे और यहां लेटर MDP लिए अविज़नुär फिर आप नमबर देखेंगे फिर आपके लिए यह फॉर्म ओपन किया जाएगा तब आप इसको अप्लाई कर सकते हैं यहां पर इसका आप्सन अफलेवल है ठीक है अप्लीकेशन यहां पर इसकी अफलेवल है जिसमें फिर आप रही टोटलिंग मगरा करवा सकते हैं क्योंकि सिर्फ बेजने का आपको टाइम दी जाता है तो उसके तीन से चार मंथ वाद आपका जो है रिजर्ड डिकलियर होता है ठीक है तो अभी नहीं आया है अभी आपका यह और डिले होगा तो थेंक्यू फॉर वाचिंग